तो बहुत खबरें हैं, बड़ी बड़ी खबरें हैं, लेकिन सबसे बड़ी खबर तो यही है कि Upendra Kushwaha पर बड़ा आरोप लगा है और Upendra Kushwaha ने सफाई दी है। और क्या हाल है Nagmani जी?
बहुत बढ़िया।
चलिए, आप हमारे दफ्तर में हैं, Upendra Kushwaha का प्रकरण चल रहा है और उस प्रकरण के जन्मदाता आप भी हैं, क्योंकि आप उनको बढ़ाए भी, उनको खूब उछाला भी नाम और बाद में उनकी पार्टी को तोड़ भी दिया।
जी। देखिए, जो ब्राह्मण शादी कराता है वही श्राद्ध भी कराता है। तो Upendra Kushwaha जी के पार्टी में आने के पहले किसी जिला में जाते थे, दस पाँच आदमी मिलता था। हमारे आने के बाद खास तौर से कुशवाहा समाज एकजुट हुआ और जिस जिला में जाते थे दो हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार की भीड़ होती थी। तो हमारे आने के पहले भी Upendra Kushwaha बकरी ऐसा मैं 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 करते थे और उनको बाघ का छाल पहना करके उनको शेर बनाया। फिर मैंने छोड़ दिया। तो आज मैं उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था, मैंने Upendra Kushwaha क्या सोचते हमको समझ में नहीं आता। उनको लगता है ऐसा कि पूरे बिहार की जनता और ख़ास तौर से कुशवाहा समाज बेवकूफ़ कौम है, जबकि उनको पता होना चाहिए कि बिहार सबसे कंसेस इलाका है पॉलिटिकल, और कुशवाहा समाज में जो एक नया उत्साह हुआ है, एक एक लोग एक एक बात को समझ रहे हैं।
लेकिन कुशवाहा को तो आप लोगों ने डिफ्यूज कर दिया। Upendra Kushwaha को आप कहाँ सीएम बना रहे थे, अब जीरो बनाने की कोशिश में लगे।
तो नहीं, कल जो प्रदीप मिश्रा जी, जो हमारे जो राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के जनरल सेक्रेटरी थे और Upendra Kushwaha के राइट हैंड के रूप में माने जाते थे, और कल जब प्रदीप मिश्रा ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात को कहा कि हमने 45-45 लाख रुपया अपने अकाउंट से मैंने उनको ट्रांसफ़र किया। पिछले गांधी मैदान में जो जो रैली हो रही थी उसमें 55 लाख रुपया ड्राफ्ट के साथ हमने उनको पैसा दिया, पार्टी में दिया, और उनकी पूरी फैमिली को कम से कम 12-15 देशों का उनकी पत्नी, बेटा, बेटी, दामाद को सैर करवाए, तो करोड़ों करोड़ रुपया उस पर खर्च हुआ। तो कल भी
भाई तो पार्टी में थे, करोड़ों रुपया पार्टी पर खर्च कर दिए, तो उसमें क्या बुराई है?
तो कल भी प्रदीप मिश्रा जी ने स्पष्ट रूप से कहा था, और आज भी मैं सुन रहा था उनकी बातों को, उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि जब मैं पार्टी में आया था तो Upendra Kushwaha ने कहा था कि दो सीट अगर मिलेगा, एक सीट मुझे तो दूसरा सीट आपको एट एनी कॉस्ट लोकसभा में देंगे। चूंकि मोतिहारी के हैं इसलिए मोतिहारी सीट पर मेरा वीटो रहेगा। और इनफैक्ट है कि मोतिहारी सीट उनको मिला, महागठबंधन में जब आया तो मिला। लेकिन मैं, मैं खुद जब सात फरवरी को Upendra Kushwaha के यहाँ गया तो मैंने इस बात को कहा कि आपने फर्स्ट जनवरी को ही डिक्लेयर कर दिया कि माधव आनंद मोतिहारी के उम्मीदवार होंगे। मेरे सामने आपने कहा मोतिहारी के अन्य लोगों के सामने, और मोतिहारी के जो बेस वोट है कुशवाहा, वो शत प्रतिशत लोग रिवोल्ट किए हुए। दस गाड़ी से मेरे यहाँ पटना में आके लोगों ने विरोध जताया। तो मैंने सात तारीख को Upendra Kushwaha को खुद मैंने कहा कि भाई कोई कैंडिडेट बदल दीजिए, जब सब कुशवाहा लोग विद्रोह किए हुए तो क्यों आप इसको दे रहे हैं। तो मुझे खुद Upendra Kushwaha ने कहा था इस बात को कि Nagmani भैया, ये माधव आनंद दस नौ करोड़ रुपया मुझे पार्टी फंड में दिया है, चूँकि पार्लियामेंट का चुनाव है, हेलीकॉप्टर रखना है, पंपलेट पोस्टर बैनर का इंतजाम करना है, इसलिए इसका टिकट हम नहीं काटेंगे। और वो बात साबित हो गया कि जब प्रदीप मिश्रा जी ने आज इस बात को कल भी कहा था, आज भी कहा कि हमने जो कुछ किया वह मोतिहारी लोकसभा सीट के लिए किया। और फैक्ट है, आज Upendra Kushwaha की बात मैं सुन रहा था कि भाई अगर कोई विदेश में सैर कराने के लिए कहेगा तो मैं नहीं जाऊंगा, क्या मैं तो किसान का बेटा हूं। अब बताइए इस आदमी को कहाँ, ये कैसे प्रोफेसर बन गया, ये कर्पूरी डिवीजन से पास किया है। अब आप नियम जानिए इस बात का कि कोई भारत सरकार का मंत्री है, बिना भारत सरकार के सहमति के, बिना अनुमति के कोई विदेश नहीं जा सकता है। और एकदम लाइटली इस बात को आज मैं सुन रहा था Upendra Kushwaha की बात कि कोई अगर हमको कहेगा विदेश घूमने के लिए तो मैं चला गया तो क्या गुनाह किया?
भाई तो दोस्त मित्र अगर ले जाएगा तो चले गए तो क्या गुनाह हुआ?
नहीं, no, he is minister, as a minister नहीं जा सकते हैं बिना विदाउट गवर्नमेंट के अनुमति के। तो अब जिस आदमी को संविधान का ज्ञान नहीं है, कानून का ज्ञान नहीं है, कह रहा प्रोफेसर, कहाँ से प्रोफेसर बन गया?
लेकिन लेकिन वो कह रहे हैं कि अभी तो सीट का बंटवारा हुआ नहीं महागठबंधन में, तो हमने सीट बेच कैसे दिया?
भाई देखिए, फर्स्ट जनवरी को हमारे सामने मोतिहारी के जो चार पांच जिला अध्यक्ष, प्रदेश कमेटी के जो मोतिहारी पार्लियामेंट कंस्टिट्यूंसी के लोग थे, अगर आप तो, तो सबके सामने उन्होंने कहा, चूँकि महागठबंधन में जो बातें हुई थी उसमें आज भी जो बातें आ रही है उसमें काराकाट, मोतिहारी और एक और सीट की बात हो रही है। तो पहला नंबर तो काराकाट, दूसरा मोतिहारी आज भी माने सब टीवी में आ रहा है। तो उन्होंने मेरे सामने इस बात को कहा और कुछ कार्यक्रम पार्टी का था, हाल में हम समझते हैं आठ दस दिन पहले मोतिहारी गए थे और सार्वजनिक रूप से इस बात को कहा कि यहाँ माधव आनंद ही उम्मीदवार होंगे। तो ये कहना बचपना वाला बात है कि अभी सीट का शेयरिंग नहीं हुआ। ऑलरेडी माधव आनंद जो ये एक महीना लगातार मोतिहारी में कैंपिंग कर रहा है, तो जब तक नेता का आदेश नहीं होगा तो क्यों घूमेगा?
लेकिन वो कह रहे हैं कि Nagmani जी इतना हमला से काम नहीं चलेगा, और जोर लगाइए ताकि टिकट मिल जाए आपको।
देखिए,
उनका कहने का मतलब है कि Nagmani जी हम पर हमला इसलिए कर रहे हैं कि नीतीश कुमार खुश होकर टिकट दे देंगे।
देखिए, बाबू नीतीश कुमार जी बहुत मेच्योर्ड लीडर है। फैक्ट यह है कि हमने भी नीतीश कुमार को एक समय में आउट एंड आउट उनतीस में कई एमएलए को तोड़ करके एलजेपी का और मुख्यमंत्री बनने में हमारा बहुत भारी सहयोग रहा है। तो अलग बात है कि उस समय हमारा कंट्रीब्यूशन बहुत था, लेकिन फैक्ट है कि नीतीश कुमार का जितना मैंने आलोचना किया, दूसरे अगर नीतीश कुमार के जगह पर दूसरे नेता होते तो फैक्ट है कि नीतीश कुमार हमको गला नहीं लगाते। लेकिन मैं बहुत ही ऋणी इस बात का हूँ नीतीश कुमार जी का कि जो घटनाक्रम हुआ, पार्टी से निकाला गया, तो नीतीश माननीय मुख्यमंत्री जी ने मुझे फ़ोन करके बुलाया और करीब आधा घंटा मेरी बात हुई और शत प्रतिशत सेटिस्फैक्ट्री बात हुई। हम अलग बात है कि मैंने उनको ज़रूर कहा कि मैं जे जेडीयू में शामिल होना चाहता हूं और मेरा कोई शर्त नहीं है, जो भी जिम्मेवारी आप देंगे उसको हम लोग पूरा करेंगे।
लेकिन आप तो ऐलान कर चुके हैं कि जहां से Upendra Kushwaha लड़ेंगे वहीं आप चुनाव लड़ेंगे।
हाँ, मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी को ज़रूर कहा है इस बात का कि Upendra Kushwaha का परमानेंट राजनीति को समाप्त करना जरूरी है बिहार के हक में और कुशवाहा समाज के हक में, क्योंकि ये आ, म, कोई भी अगर सांसद या मंत्री बनता है किस बात के लिए कि आम जनता का या कंस्टिट्यूंसी के लोगों का प्रॉब्लम को सॉल्व करना, एक एग्जाम्पल इस बात का नहीं है, मैं पहले भी कहा हूँ इस बात को कि कोई भी आदमी इनके यहाँ काम के लिए आता है तो सामने then and there उनके सामने कभी किसी पदाधिकारी को फ़ोन नहीं करना, किसी मंत्री को फ़ोन नहीं करना और पेपर ले लेना और पेपर को गतलखाना में डाल देना या घर में जला देना, कोई रिस्पॉन्स नहीं हुआ है। इसलिए मैंने बिहार की जनता से अभी भी अपील किया कर रहा हूँ कि 20 दिन पहले अपील किया हूँ कि एक आदमी अगर प्रूफ दे कि Upendra Kushwaha ने मेरे सामने किसी पदाधिकारी या मंत्री को फ़ोन किया है, उनको मैं पचास हजार इनाम दूंगा, लेकिन आज तक कोई इनाम लेने वाला नहीं है।
लेकिन नहीं, नहीं, लेकिन Nagmani जी, जो Upendra Kushwaha कह रहे हैं कि सूत्रधार कोई और है, और आप भी कह रहे हैं कि नीतीश कुमार को जितना आपने मुखालफत की उनकी, उसके बाद दूसरा नेता होता उनकी जगह तो गले नहीं लगाता, नीतीश कुमार ने गले लगाया, तो क्या आप उसी का ऋण उतार रहे हैं नीतीश कुमार के दुश्मन को निपटाकर Upendra Kushwaha को?
नहीं नहीं, नीतीश कुमार जी का दुश्मन Upendra Kushwaha नहीं है। Upendra Kushwaha दुश्मन है अमर शहीद जगदेव प्रसाद के लाखों लाख जो फॉलोवर हैं, उनके समर्थक हैं, उनका दुश्मन है। Upendra Kushwaha दुश्मन है कुशवाहा समाज का, जो आज़ादी के बाद पहली बार कुशवाहा समाज के तमाम जो बड़े नेता थे, हम लोग इनके नेतृत्व में ए, काम करना शुरू किया। Upendra Kushwaha बहुत जूनियर लीडर थे, उसके बावजूद हम लोग उनको लीडर माना।
लेकिन एक चीज बता दीजिए कि Upendra Kushwaha जहां से लड़ना चाहते हैं चुनाव, वहीं से आप लड़ना चाहते हैं, क्या इसके लिए नीतीश कुमार ने हामी भर दी है?
नहीं, उपेंद्र, मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी को कहा कि मेरी दिल की इच्छा है कि Upendra Kushwaha अपने आप को कहता है कि हम बड़ा लीडर हैं और कुशवाहा के बड़े लीडर हम हैं, तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट होगा कि आप Upendra Kushwaha के खिलाफ मुझे उम्मीदवार बनाइए। अगर जमानत जब्त नहीं, जीत नहीं, जमानत जब्त अगर Upendra Kushwaha का नहीं करा दिए तो मेरा नाम Nagmani नहीं। और अगर
आश्वासन मिला टिकट का?
नहीं, उन्होंने कहा है कि हम सोचेंगे, भाई अब उनको निर्णय करना है माननीय मुख्यमंत्री जी का।
तो Upendra Kushwaha तो कह रहे हैं कि टिकट नहीं मिलेगा, लड़िएगा कैसे?
अब वो अलग बात है, वो तो भाई डिपेंड करता है हमारे <laughs> माननीय मुख्यमंत्री जी का। और मुझे कोई दुख नहीं होगा, टिकट नहीं भी मिलेगा तो मुझे दुख नहीं होगा, क्योंकि मैं बिना कंडीशन के मैं उनके, उनके यहाँ पार्टी में जाने के लिए आवेदन दिया हूँ।
तो आपने सुन लिया Nagmani जी को, सारे जो आरोप Upendra Kushwaha ने लगाए थे सारे आरोपों का इन्होंने जवाब दे दिया है। अगर इनका जवाब आपको अच्छा लगे, इनके जवाब से आप संतुष्ट हों तो इस वीडियो को खूब शेयर करिए दोस्तों के साथ। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।